हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस सेशन में। तो आज हम लोग जो है साथ में आए हैं एक बहुत ही स्पेशल पर्पस की वजह से। बहुत टाइम से बच्चे पूछ रहे थे कि आप सब मैम अलग-अलग से जो है वीडियोस बनाते रहते हो, कभी तो साथ में आइए और हम लोगों से मिलिए। तो आज हम लोगों ने आपकी इन विशेष को पूरा कर दिया है, लेकिन किस पर्पस के लिए हम लोग यहाँ पर आए हैं तो चलिए सर से जानते हैं।
अ, सही बच्चों को नमस्कार है। सबसे पहले तो यार आ, हम लोग बहुत टाइम से लर्न एंड फन पे क्लासेस डाल रहे हैं और आ, सबसे पहले कमेंट सेक्शन पे ये बताओ कि किन किन बच्चों के नए सेशन स्टार्ट हो गए। मतलब ये चैनल नाइन्थ और टेंथ का तो है, तो कौन कौन से बच्चे नाइन्थ के यहाँ पे नए आए हैं और कौन कौन से बच्चे ऐसे हैं टेंथ के जिनके अभी एग्जाम होने वाले हैं पंद्रह बीस दिन बाद, और कौन कौन से बच्चे ऐसे हैं जो टेंथ की टर्म वन की तैयारी के लिए इस चैनल पे नए नए आए हैं। सबसे पहले कमेंट सेक्शन पे ये बताओ सब।
बिल्कुल भाई, अभी तो अब तो सर जो एट्थ से नाइन्थ में आए, अब तो जूनियर कैटेगरी से तुम लोग सीनियर कैटेगरी में आ गए हो, तो अब तो एक्साइटमेंट लेवल भी आपका टॉप पर आ चुका होगा। अब आपको बोला जाएगा कि भाई आप सीनियर सेकेंडरी में आ चुके हो, तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में भर दो भाई अपनी अपनी क्लासेस। टेंथ वाले बच्चे तो अभी मान लो पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन नाइन्थ और जो एट्थ नाइन्थ क्लास में है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उनके अंदर एक्साइटमेंट का लेवल ही सर बहुत अलग होता है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल
चलिए तो भाई, और बहुत सारे बच्चों के सर कंटिन्यूअसली कमेंट भी आ रहे थे कि सर नाइन्थ वाला क्या होगा, हम कैसे करें। अब तो नाइन्थ में तुम लोग आए हो ना, अब तुम लोग के लिए भी बहुत कुछ सोचा है, बहुत कुछ प्लान किया है यार। तुम लोग तो सबसे ज्यादा मतलब हमारे लिए वो हो कि यानी कि एक जो बच्चा बिल्कुल बेस पर होता है, और कहते हैं ना कि जिस चीज जब, जब आपके पास एक बेसिक स्ट्रॉन्ग करने का मौका होता है तो हम उस बच्चे को ना जाने कहां पर लेके जाया जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप लोग तो सबसे पहले यही है कि आप लोगों के साथ में हमें बहुत लंबा सफर तय करना है, तो ये सफर कैसे शुरू होगा इस पर हम और भी बेहतर तरीके से आज बात करने आए।
अब होता क्या है अक्षय सर, जब कोई बच्चा नए सेशन के अंदर आता है तो उसको पता नहीं होता है कि क्या करना है।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ
मतलब इट इज़ जस्ट लाइक कि आप किसी नए शहर में चले गए और और उनको पता नहीं है कि यार क्या, अब जैसे नाइन्थ का बच्चा टेंथ में जाता है तो उसके पास गाइडेंस नहीं है कि यार उसको साइंस लेनी है, उसको कॉमर्स लेनी है, उसको आर्ट्स लेनी है।
बिल्कुल बिल्कुल वैसे ही, हाँ हम्म हम्म, बिल्कुल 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 बिल्कुल,
और ये भी चलो अलग बात होगी, जब बच्चा इलेवेंथ में स्ट्रीम चुन भी लेता है तो उसको नहीं पता कि यार मुझे किस चीज़ पे ज़्यादा एफर्ट्स देने हैं, किस चीज़ पे कम एफर्ट्स देने हैं, डेरिवेशन कब करनी है, न्यूमेरिकल कब करना है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल, हम्म
तो जैसे बच्चों नए शहर में जाते हो और आपको गूगल मैप की जरूरत पड़ती है, हम लोग आपके गूगल मैप है बच्चों, और हम आपको सही रास्ता दिखाएंगे, लेकिन थोड़ा सा पहले और बातें कर लेते हैं।
चलिए,
तो सर बच्चों को ना हमेशा ऐसा लगता है कि जब हम किसी नए सेशन में जा रहे हैं तो अभी तो चिल करने का टाइम है, अभी
हम्म हम्म,
हम्म।
पढ़ने लिखने का टाइम नहीं है। और ऐसा मुझे भी लगा था। आपके साथ कुछ ऐसे इंसिडेंसेस हुए हैं? आप तो बहुत सारे बच्चों को पढ़ाते हो।
मैम मैं मैं बचपन से होशियार रहा हूँ ऐसा
अच्छा, आप <laughs> आप
अच्छा।
मतलब मतलब ऐसा देखो, गाइडेंस
<laughs>
हाँ जी,
की बहुत प्रॉपर जरूरत है।
काश हम भी होते।
मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूँ सर, बहुत इंटरेस्टिंग है कि जब मैं इलेवेंथ में था एक्चुअली फ्रॉम बचपन से लेकर 11th तक मैंने कोई ट्यूशन तो नहीं पढ़ी, उशांक सर मेरे भाई मुझे मैथ्स पढ़ाते थे, लेकिन जब मैं 11th में आया तो मुझे लगा कि यार मैं बहुत लीनियंट हो गया हूँ।
<laughs> हम्म। हम्म। हम्म।
इट इज़ जस्ट लाइक कि अगर आप फॉर एन एग्जाम्पल आप जिम के पैसे देते हो तो आप हफ्ते में भले 3 दिन 4 दिन जाओ, पर
हम्म।
राइट,
हम्म,
आप जाते हो, लेकिन आप
जाता हूँ,
बिल्कुल बिल्कुल।
घर में डंबल्स रख लो और आपको मन, आप कहोगे यार ठीक है यार कर,
हम्म। हाँ, मतलब वो चीज क्रेज नहीं रह जाता है।
मोटिवेशन नहीं आती।
बस बस। तो एक, एक, एक ट्रैक चाहिए होता है, एक मेंटोरशिप चाहिए होती है
हाँ,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
इंसान को एक सही जगह पे आने की। तो वो मुझे लगा कि 12th में मुझे जरूरत है और मैंने ट्यूशन ज्वाइन की।
डायरेक्शन।
हम्म।
राइट।
हम्म, वही एक्चुअल में सर बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ जी।
अब मैं आपको अपने बारे में बताती हूँ। मैं एक्चुअली एट्थ स्टैंडर्ड तक एक बहुत ही ब्राइट स्टूडेंट हुआ करती थी, लेकिन नाइन्थ में आकर, क्योंकि नाइन्थ होती है डिफिकल्ट, ये तो हम लोग मानेंगे कि नाइन्थ बहुत डिफिकल्ट होती है, और अगर आपने नाइन्थ में ढंग से नहीं पढ़ा तो टेंथ भी आप कुछ नहीं कर पाओगे टेंथ में।
हम्म। बिल्कुल।
तो मेरे साथ वही सेम हुआ था, नाइन्थ में मेरी परसेंटेज थोड़ी सी गिरी तो आई वाज लाइक कोई बात नहीं, थोड़ी बहुत परसेंटेज इधर उधर हुई है, टेंथ में संभाल लेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन टेंथ में भी वो नहीं संभली।
हम्म।
तो मैंने कोचिंग ज्वाइन करी थी स्टार्टिंग में टेंथ के फर्स्ट टर्म में, बट वो टीचर्स उन्होंने पता नहीं चेंज कर दिए बीच में, वो बहुत इरेगुलर तरीके से पढ़ाते थे, तो टेंथ मेरी बहुत ख़राब हो गई इस वजह से।
बिल्कुल
एंड सेकेंड टर्म में I had no coaching nothing, तो मैंने खुद से पढ़ा था और जो भी परसेंटेज मेरी आई तो I was satisfied with it. But ultimately humanities लेनी थी मुझे, मैंने वो ली एंड फिर मुझे राइट मेंटर्स मिले in 11th and 12th, and 12th में आई टॉप्ड माई स्कूल।
बहुत बढ़िया। अरे वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
बिल्कुल। तो मतलब मैम मैंने भी यही एक चीज ऑब्जर्व करी है कि मेंटोरशिप मतलब कि एक सही प्रॉपर गाइडेंस अगर आपको मिल
<laughs> राइट,
हम्म।
जाता है तो रास्ते बड़े आसान हो जाते हैं।
बिल्कुल।
क्योंकि अगर देखा जाए कि हम जिस रास्तों से गुजर गए हैं कल को आप भी उन्हीं से गुजरने वाले हो, थोड़ा बहुत अंतर आने वाला है, क्योंकि कहीं ना कहीं चैलेंजेस जो हम फेस कर चुके हैं वही अब आने वाले
सही बात है,
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
बच्चे फेस करने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं पर जैसे कि मेरा एक इंसिडेंट है कि भाई मेरे साथ क्या होता था कि मेरे क्लास में पढ़ने जाता था, नोट्स नहीं बनाया करता था सर।
हम्म।
और होता क्या था एग्जाम के टाइम पर कि भाई थोड़े बहुत नोट्स वगैरह बनाए। एक बार तो ऐसा हुआ, मैंने कहा अपने दोस्त से नोट्स मांग लेता हूँ, उसने बोला तुमने नोट्स नहीं बनाया, नोट्स भी शेयर नहीं करे।
हाँ।
तो लास्ट एग्जाम टाइम पर मुझे पूरी बुक को पढ़ना पड़ा और उसमें इतना टाइम गया कि शायद अगर मेरे पास प्रॉपर नोट्स होते तो मैं बहुत अच्छे तरीके से कर लेता वहां पर।
हाँ। <laughs> हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
सही बात है।
तो ये चीजें ऐसी हैं कि मतलब, अ, हमेशा आपके लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे तो आपको हमेशा हर मोमेंट पर गाइडेंस भी चाहिए, ठीक है, और ये चीज कंटिन्यू आपको सपोर्ट देती है ताकि आप अच्छा स्कोर कर सको और अपने लिए एक बेहतर ऑप्शन चूज कर सको, ठीक है। तो ये सारी चीजें बहुत ज्यादा बच्चों आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
और, अ, सर मैं, अ, मुझे ऐसा लग रहा है कि अब जो हमारा प्रोसेस बन गया है पढ़ाई का,
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म,
उसमें क्या है कि ज-, कुछ पता नहीं है, फाइनल एग्जाम्स होते हैं कभी नहीं हो रहे हैं।
हम्म,
जैसे इस साल भी क्या हुआ, बहुत सारे बच्चों के जो टर्म 2 के रिजल्ट हैं मुझे लग
राइट,
बिल्कुल बिल्कुल
रहा है टर्म 1 की वजह से अफेक्ट होंगे, और कुछ बच्चों के टर्म 1 के रिजल्ट इफेक्ट हुए क्योंकि उनके यूटी या उन सब में मार्क्स कम आए थे।
बिल्कुल। हम्म, हम्म,
तो कई बच्चे ऐसा भी सोचते हैं यार कि हम लास्ट में दिसंबर में पढ़ना शुरू कर लेंगे, नवंबर में पढ़ना शुरू कर लेंगे, तो प्रॉब्लम कहाँ आ जाती है। आजकल यार देखो प्रोसेस बदल चुका है, अब वैसा नहीं है।
बिल्कुल।
हमारे टाइम पे क्या होता था, लास्ट का बोर्ड का एग्जाम दो, पूरे साल ज्यादा कुछ नहीं भी करो, बस लास्ट में अच्छा परफॉर्म कर लो, चल जाएगा।
बिल्कुल।
लेकिन अब इंटरनल के मार्क्स लगते हैं, वाइवा हो रहा है, यूटीज हो रहा है, वो सारे मार्क्स जुड़ते हैं बच्चों।
बिल्कुल। हम्म,
तो अब ऐसा नहीं चलने वाला कि आप एंड मौके पे पढ़े। अब आपको पहले महीने की पहली तारीख से ही पढ़ना शुरू करना
पढ़ना शुरू करना पड़ेगा,
बिल्कुल, यहाँ तक कि अभी एनसीईआरटी ने मतलब कि सीबीएसई ने भी अपने पैटर्न में एक बहुत बड़ा चेंजेस लाए हैं कि कॉम्प्रिहेंसिव बेस्ड एजुकेशन सिस्टम यानी कि पॉलिसी चल रही है।
होगा बच्चों। बिल्कुल। हम्म।
और इसके लिए अगर देखा जाए तो कंटिन्यूअसली ब्रिटिश काउंसिल के साथ में कोलेबोरेशन भी हुआ है। तो अब कहीं ना कहीं पर को-, आपके क्वेश्चंस में भी बहुत पैटर्न चेंजेस आ रहा है, केस स्टडी बेस इन्वॉल्व हो रहे
चेंज आएगा,
बिल्कुल बिल्कुल।
हैं, तो मतलब उसके लिए डेप्थ नॉलेज होना जरूरी है।
बिल्कुल।
आप सोचो कि पेपर के एक दिन पहले पूरा पढ़ ले और फुल मार्क्स
पढ़ेंगे
हम्म।
आ जाए, अब ये पॉसिबल नहीं है।
नहीं होगा।
ये पहले का था सर रट्टाफिकेशन वाला, तो अब जरूरी है कि आपकी डेप्थ नॉलेज बड़ी स्ट्रांग होनी चाहिए।
नहीं है, नहीं है। हम्म हम्म हम्म।
तो हम ये सब इसलिए बोल रहे हैं बिकॉज ये जो मेंटरशिप है हम लोग आप लोगों को प्रोवाइड करने के लिए आ गए हैं।
बिल्कुल।
तो जो ये नया कुछ मैम बात कर रही है, नई चीज लाने का मोटिव क्या है सर?
बिल्कुल सर।
तो मोटिव ये है कि बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे और उन कमेंट का सॉल्यूशन है बच्चों ये Believers batch.
बैच।
अब ये जो Believers batch है, इससे पहले एक बार हम शिवांगी मैम को भी बुला लेते हैं। मैम आ जाओ।
हाँ, वरना बच्चे कहेंगे कि बायोलॉजी फिर रह गया।
<laughs> हाँ शिवांगी मैम प्लीज।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी?
हाँ
चलिए सर बताइए।
हाँ जी। तो ये जो Believers batch है एक्चुअली यार, ये Believers batch में आ, आप लोगों को प्रॉपर हम सब के साथ, ये पूरी टीम के साथ, तान्या मैम के साथ भी वो आज है नहीं, उनके साथ एक प्रॉपर मेंटोरशिप मिलेगी आपको। अब इस जो Believers batch है, इस Believers batch के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है। सबसे पहला फीचर ये है कि यहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिलने वाली है। हर एक टीचर आपको लाइव जाके पढ़ाएगा। अब यार देखो, मैं आगे बहुत सारी बातें करने से पहले एक बात क्लियर कर दूं कि बच्चे कह रहे हैं, कुछ कमेंट्स में हमने पढ़े थे, या ऐसा ना हो आप ये सोचें कि यार लर्न एंड फन पे क्लासेस आना तो बंद नहीं हो जाएंगी। नहीं, वहां पे क्लासेस रेगुलरली आती रहेंगी, उसकी टेंशन छोड़ दो। लेकिन यार यहाँ पे आपको क्या होगा कि सारे कोर्सेज, सारे क्लासेस एक प्रॉपर एक कोर्स की फॉर्म में मिलने वाली है। और भी बहुत सारी चीजें हैं जो बाकी टीचर्स आपको बताएंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि लाइव क्लास यहाँ पे मिलेंगी। वही मजा आपको आएगा जो ऑफलाइन क्लासेस में आप अभी तक साइंस एंड फन पे देखते आए थे। बच्चे सामने बैठे होंगे और वही हंसी मजाक, सबसे इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट्स के साथ चीजें चलेंगी बच्चों, ठीक है। और क्या क्या फीचर है एक बार उज्ज्वला मैम से कुछ पूछ लेते हैं।
हाँ जी, तो बच्चों सिर्फ और सिर्फ लाइव क्लासेस ही नहीं, लाइव क्लासेस के साथ साथ हमको Class Slides भी अवेलेबल कराई जाएंगी। यानी कि जिन स्लाइड्स पर हम सभी टीचर्स आपको पढ़ाएंगे क्लास के दौरान, वो सारी स्लाइड्स आपको एक पीडीएफ फॉर्मेट में दी जाएंगी। इसी के साथ साथ आपको टेस्ट भी दिए जाएंगे। टेस्ट के साथ साथ आप लोगों को वीडियो सॉल्यूशंस भी दिए जाएंगे। तो हमारे एनसीईआरटी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, इन सब चीज़ों के वीडियो सॉल्यूशंस भी आप लोगों को प्रोवाइड किए जाएंगे। उसी के साथ साथ जान लेते हैं बाकी फीचर्स के बारे में शिवांगी मैम से।
हाँ तो बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं, उज्ज्वला मैम ने आपको बोला कि आपको नोट्स मिलेंगे in the form of PDF. यार इसका बड़ा फायदा होता है, आप कभी भी हो, कहीं भी हो, आप घर से बाहर हो, आपके पास हमेशा आपके फ़ोन में नोट्स रहा करेंगे। आप किसी के फ़ोन में अपने रजिस्टर्ड नंबर से लॉगिन करके उन नोट्स को कभी भी देख सकते हैं।
टेस्ट बेटा बहुत ज़रूरी है। इन टेस्ट के ज़रिए आप अपनी परफॉर्मेंस का ट्रैक कर सकते हैं और हमारे पास उसका रिजल्ट होगा तो हम लाइव तो रहेंगे और आपको टाइम टू टाइम गाइड भी करते रहेंगे। इसके अलावा जैसे मैम ने कहा कि आपको बहुत सारे क्वेश्चंस का सोल्यूशंस मिलता है, कई सारी बुक जो भी आप पढ़ना चाहो हर किसी चीज़ का आपको सोल्यूशन मिलता है।
हाँ जी, तो अब कुछ हम भी बता लेते हैं भाई, ऐसा नहीं है और भी कुछ देने वाले, इतना ही नहीं सिर्फ, और भी अगर हम बात करें कि एक सबसे जरूरी चीज है कि लेक्चर्स मिल गए। अब बच्चों को कभी-कभी पूरे चैप्टर को रिवाइज करना है, अब या तो 5 लेक्चर्स पूरे देख रहे हैं, लेकिन अगर आपको उसी में वन शॉट रिवीजन मिल जाए तो आपको के लिए बहुत आसान हो जाएगा एक चैप्टर को रिवाइज भी करना, क्योंकि जितना ज्यादा किसी चैप्टर को सीखना इंपॉर्टेंट है उतना ही टाइम टू टाइम उसका रिवीजन इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल सर। हम्म, रिवाइज, बिल्कुल बिल्कुल
तो आपको वन शॉट के लेक्चर्स यानी कि वन शॉट रिवीजन लेक्चर्स भी यहां पर मिलने वाले हैं। और सबसे बेहतरीन चीज, जैसे कि आपको क्लासेस के साथ में लाइव तो आपके डाउट्स को सॉल्व किया ही जाएगा, उसके अलावा टाइम टू टाइम आपको प्रॉपर गाइडेंस मिलेगा, गाइडेंस सेशन होंगे जिसमें आपको हर चीज के बारे में कौन सा एग्जाम आ रहा है, लेटेस्ट अपडेट क्या है, वो सब कुछ आपको कंटिन्यूअसली मिलता रहेगा। बस आपको सिर्फ इतना करना है कि अपने टीचर्स के हर एक इंस्ट्रक्शंस को बहुत ही बढ़िया तरीके से फॉलो करते चलिए, फिर आप देखिए कि आप किस तरीके से एकदम बढ़िया स्कोर करके आते हो। ठीक है, अब एक सबसे जरूरी चीज जो सर हमने यहां पर और नोटिस करी कि जैसे कि नाइन्थ क्लास के जो बच्चे हैं, है ना, मतलब कि जो एट्थ से नाइन्थ में आए हैं, उनके पास सबसे ज्यादा इस चीज की कमी रहती है, वो बोल सकते हैं कि अभी उनके लिए थोड़ा सा नयापन होता है स्कूल में, जूनियर कैटेगरी में है, क्योंकि नाइन्थ के बाद वो नाइन्थ में समझते हैं अरे कोई बात नहीं टेंथ बोर्ड है।
बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल होता है सर।
नाइन्थ को जो हल्का लेने का मोटिव है ना कि अरे कोई बात नहीं एक साल बाद पढ़ेंगे, लेकिन सबसे जरूरी चीज है कि नाइन्थ आपका बहुत बड़ा फाउंडेशन होता है, है ना। कोई भी चीज, कोई भी सब्जेक्ट टफ है इजी है, वो इस क्लास पर सिर्फ डिपेंड करता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जिसने यहां पर जरा सा ढीला हो गया या लूज पड़ गया कि भाई अरे आराम से पढ़ाई करेंगे, वो बाद में जाकर उसके बेसिक वीक हो जाते हैं। तो नाइन्थ सबसे जरूरी प्रायोरिटी रहेगी कि आपके बेसिक्स को बहुत स्ट्रांग किया जाए। उसके अलावा 11th, अब जैसे कि बहुत सारे बच्चे आप लोग 10th क्रॉस करके 11th में जाएंगे, फिर 12th में जाएंगे, तो अब इनके लिए भी ऑब्वियस सी बात है कि 12th के बाद आपको बढ़िया से कॉलेज जाना है। आपने मूवी देखी है ना, वो कौन सी सर आई थी, स्टूडेंट ऑफ द ईयर, वैसे वाले कॉलेज में टाइप में जाना है तो कुछ अच्छा आपको प्रॉपर गाइडेंस की नीड है, तो वो सब कुछ बच्चों आपको यहाँ पर मिलने वाला है। अब शिवांगी मैम कह रही है रुको रुको मेरी बारी है, <laughs> चलिए।
यार मैं, मेरे को सर ने एक बहुत अच्छी चीज़ याद दिलाई जो मैं आप सभी से कहना चाहती हूँ। बेटा नाइन्थ और टेंथ के बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी होता है फाउंडेशन बनाना। जब आप क्लास 11th और 12th में जाते हैं बहुत सारी चीज़ें वही होती हैं जो आप नाइन्थ और टेंथ में ऑलरेडी पढ़ चुके हो, बट स्टिल मैंने देखा है आज तक मैं पढ़ाती हूँ बहुत सारे बच्चों को और उनकी बहुत बेसिक सी चीज़ें का हमेशा डाउट रहता है।
So the best part is हम नाइन्थ एंड टेंथ में आपको इस तरीके से पढ़ाएंगे ताकि आपका बेस स्ट्रांग हो, कुछ चीजें एक्स्ट्रा जो आपको आगे हेल्प करे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जो आपको नंबर दिलवाएं, हर तरीके से सोचेंगे। अगर मैं बात इलेवेंथ की करूं तो इलेवेंथ बेटा और ट्वेल्थ, ये दोनों का रिजल्ट अब तो भाई जो पैटर्न आता है उसके हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपको आगे एडमिशन लेने के लिए। दूसरी चीज, क्लास ट्वेल्थ में अक्सर आप देखते हैं किसी को इंजीनियरिंग करना है, किसी को नीट एग्जाम देना है और इतना सारा प्रेशर होता है, उसके ऊपर से बोर्ड्स का भी प्रेशर होता है। इन सारे टाइम को कैसे हैंडल करें, ये सभी चीजें आपको बताई जाएंगी। हम सारे टीचर्स इन सभी में एक्सपर्ट हैं भाई, और अगर हमसे कुछ गलती हो जाएंगी तो आप तो हमारे साथ हो ही हमें बताने के लिए, और हम आपकी गलती को सुधारेंगे। ठीक है, चलिए।
ठीक है, यहाँ पे थोड़ी सी अब बात कर लेते हैं कि ये जो कोर्स होगा उसका क्या प्राइस रहेगा। अ, भाई देखो, जेन्युइनली स्पीकिंग, अब आप कुछ बच्चे ऐसा सोच रहे होंगे यार कि जो कोविड लगभग चला गया है, सारे ऑफलाइन सेंटर्स खुल गए हैं, तो फिर इस ऑनलाइन में और ऑफलाइन में हम ऑफलाइन को क्यों ना चुने, ऑनलाइन को क्यों चुने। तो यार देखो, सबसे पहली बात, मैं खुद ऑफलाइन के बच्चों को पढ़ाता हूँ और वहां पे हम एक एक कोर्स की जो फीस चार्ज कर रहे हैं एक साल की, आप कह सकते हैं जो यहाँ पे हम चार्ज कर रहे हैं उससे दस गुना ज्यादा है। मतलब ऐसा नहीं है बहुत सारे पैसे कमाता हूँ, लेकिन वहाँ बच्चे बैच में भी कम होते हैं। तो यहाँ पे अब आप सोच रहे हो कि सर अगर आप इतना सस्ता कोर्स दे रहे हो तो माल भी सस्ता बेचोगे, लेकिन ऐसा नहीं है यार। देखो जेन्युइनली स्पीकिंग, वो कॉस्ट की अगर हम बात करें, पहली बात तो जो नाइन्थ और टेंथ है उसके आपको सारे सब्जेक्ट पूरे साल, यानी कि मैथ्स, साइंस, इंग्लिश और एसएसटी नाइन्थ की आपको मिलने वाली है तीन हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये में, और वही सेम टेंथ में भी है तीन हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये पूरे साल पढ़ाया जाएगा बच्चों आपको। यार इतने में तो मेरे हिसाब से सर किताबें आती हैं, इतने में तो सर किताबें आती हैं मेरे हिसाब से, और आपको पूरे साल ये ये सिलेबस पढ़ाएगा हर एक टीचर मेहनत करके।
बिल्कुल सर,
एंड सेकेंडली इलेवेंथ और ट्वेल्थ का जो ऑफर है वो रहेगा बच्चों हमारा चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये में।
बिल्कुल
अब आप सोच रहे होंगे कि हम ये इतने कम, मतलब एज कंपेयर टू ऑफलाइन, अगर सारे फीचर्स ऑफलाइन वाले ही दे रहे हैं तो फिर ऑनलाइन में इतने कम पैसे आपसे क्यों ले रहे हैं। तो यार देखो, ऑफलाइन में एक लिमिटेशन होती है कि एक बैच में हम तीस या चालीस से ऊपर बच्चे नहीं पढ़ा सकते सर, लेकिन ऑनलाइन में हम एक टाइम पे सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो हमारे लिए वो कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है और आपका भी उसमें एक फायदा हो जाता है कि आपको ये कोर्सेज बहुत सस्ते में मिल जाते हैं।
बिल्कुल
लेकिन यार एक बात और है कि हम लोग चाहते हैं कि ये बैच जल्द से जल्द भरे, तो इसीलिए हम लोग इसमें ये जो ऑफर चला रहे हैं वो बहुत कम समय के लिए है। तो कूपन कोड रहेगा एल एंड एफ, स्क्रीन पे दिख रहा होगा कहीं, और ये कूपन कोड लगाने के बाद आपको ये कोर्स इस प्राइस का मिलेगा, अदरवाइज आपको ये थोड़ा सा महंगा पड़ेगा। और बच्चों ये जो ऑफर है, जो ये कूपन है, ये सिर्फ वैलिड है सेवेंथ ऑफ अप्रैल तक।
बिल्कुल
सेवेंथ ऑफ अप्रैल के बाद इसके जो प्राइजेस है वो नॉर्मल हो जाएंगे। अभी इसके प्राइस ये चल रहे हैं, तो जल्द से जल्द बच्चों सीट बुक करो और जुड़ जाओ लाइव क्लासेस में वन टू वन इंटरेक्शन के लिए।
बिल्कुल, जितनी जल्दी आओगे उतनी जल्दी आपको इधर पे प्लेस मिलेगा और वही आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, लिमिटेड सीट्स है, फुल हो जाएंगे तो बाद में प्रॉब्लम आएगी। चलिए तो अब अगर हम बात करें तो हाँ जी, कुछ मैम कहना चाह रही थी आप?
एक चीज़ और कह देती हूँ मैं, अ, सर आपने ऑफलाइन पढ़ाया, मैंने भी ऑफलाइन पढ़ाया है, और आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, बहुत सारे बच्चे ना डरते हैं कुछ कुछ डाउट्स पूछने में, उनको झिझक होती है कि ये मैं कैसे पूछूंगा, कोई मेरी बेइज्जती हो जाएगी, कोई सोचेगा भाई इसको इतना भी नहीं आता, टीचर डांटेगा वगैरह वगैरह।
हम्म।
सर ऑनलाइन कोर्सेज में अब काफ़ी टाइम हो गया पढ़ाते समय, मैंने एक चीज़ नोटिस करी है, आपके पास लिबर्टी होती है हल्का सा डाउट भी पूछने की।
बिल्कुल।
अगर आपको कुछ भी नहीं होता ना, आप तो हमारे सामने बैठे नहीं, आपको डर लगेगा नहीं, मुझे आपका नाम दिख रहा है, मेरे दिल तक आप पहुंचे हो, उनके दिल तक पहुंचे हो, आपको बस वो चीज़ पूछनी है, आपको बताया जाएगा। तो ये आपके लिए, और जो कहते हैं ना स्टूडेंट्स में डिफरेंस होता है, टॉपर है कि, अ, एवरेज है कि कम पढ़ाई करता है, यार ऑनलाइन में सारे बराबर होते हैं, सब बराबर होते हैं, और ये आपके पास मौका है तो बन जाइए।
बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल, यहाँ पर कोई यूनिफॉर्म चेंज करके स्कूल जाने की जरूरत नहीं होती यार, यहाँ पर आराम से पढ़ाई कर सकते हो। चलो,
कोई फ्रंट बेंचर नहीं, कोई बैक बेंचर नहीं।
कोई बैक बेंचर नहीं।
हम्म।
हाँ जी, तो चलो ये कुछ और इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो उज्ज्वला मैम आपको बताने वाली हैं। चलिए।
थैंक यू सर। हाँ, तो अभी ना एक बात यह है कि सबने आपको कोर्स के बारे में तो बता दिया है, लेकिन बच्चे यही सोच रहे हैं अभी भी कि कोर्स को ज्वाइन कैसे करना है। तो बच्चों, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर अवेलेबल है Google Form, जिसको आपको भरना है, नाम और अपना नंबर डालना है, सिंपल सा काम करना है, और फिर हमारी टीम जो है आपको कॉन्टैक्ट करेगी। साथ ही में अगर कोई भी दूसरा डाउट है तो दो नंबर्स अवेलेबल हैं, एक हमारा कॉलिंग नंबर है, एक व्हाट्सएप नंबर है, जो कि आपकी डिस्क्रिप्शन में ही मौजूद है, तो उस पर भी आप लोग कॉल कर सकते हो या फिर व्हाट्सएप कर सकते हो for any inquiry, any query. ठीक है, तो बाकी सर बताएंगे।
हाँ जी सर, तो भाई अब ज़्यादा लेट ना करते हुए जल्द से जल्द बैचेस को ज्वाइन करिए, ताकि जितनी जल्दी आप लोग ज्वाइन करोगे उतने ही जल्दी आपके अंदर पढ़ाई के लेकर के जो एक्साइटमेंट है, आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट मिलना शुरू हो जाएगा।
हम्म।
और जो काम है ना, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, तो अभी ये वाला टाइम है, अभी शुरुआत करो और ये सबसे सही समय है आपको एक सही ऑप्शन सेलेक्ट करने का।
बिल्कुल।
तो मिलते हैं आप सभी से Believers batch में।
तो मिलते हैं आप सभी से Believers batch में।
में।
बाय।